देखा जा रहा है कि कैसे मालिनी आदित्य के लिए दीवानी होती जा रही है। मालिनी ने आदित्य को अपने जीवन में वापस लाने के लिए सारी हदें पार कर दी, लेकिन इमली का प्यार उसकी बुराई पर जीत हासिल कर रहा है। इस बीच जब नानी और ट्विस्ट जोड़ती हैं और इमली की मुँह दिखाई की रस्म की घोषणा करती हैं, तो यहाँ एक नया ट्विस्ट आता है। मालिनी किचन में इमली का सामना करती है और आदित्य को उससे वापस छीनने की चुनौती देती है। इतना ही काफ़ी नहीं है। जब मालिनी इमली को चुनौती देती है कि वह तब तक हार नहीं मानेगी जब तक कि वह उसे आदित्य से अलग नहीं कर देती। इमली भी पीछे हटने वाली नहीं है और इस तरह वह मालिनी को चुनौती देती है कि वह रिश्ते की रक्षा करती रहेगी और आदित्य केवल अनुष्ठान में अपना पर्दा हटाएगा। इमली के पास अब मालिनी और अनु के खिलाफ मीठी और नानी की टीम है। हालाँकि, क्या वह मालिनी को हरा पाएगी या मालिनी उसकी जगह मुँह दिखाई की रस्म में ले लेगी? इमली की मुँह दिखाई समारोह लेकिन एक बड़े मोड़ के साथ। देखा जा रहा है कि कैसे मालिनी आदित्य के लिए दीवानी होती जा रही है। मालिनी ने आदित्य को अपने जीवन में वापस लाने के लिए सारी हदें पार कर दी, लेकिन इमली का प्यार उसकी बुराई पर जीत हासिल कर रहा है। इस बीच जब नानी और ट्विस्ट जोड़ती हैं और इमली की मुँह दिखाई की रस्म की घोषणा करती हैं, तो यहाँ एक नया ट्विस्ट आता है। मालिनी किचन में इमली का सामना करती है और आदित्य को उससे वापस छीनने की चुनौती देती है। इतना ही काफ़ी नहीं है। जब मालिनी इमली को चुनौती देती है कि वह तब तक हार नहीं मानेगी जब तक कि वह उसे आदित्य से अलग नहीं कर देती। इमली भी पीछे हटने वाली नहीं है और इस तरह वह मालिनी को चुनौती देती है कि वह रिश्ते की रक्षा करती रहेगी और आदित्य केवल अनुष्ठान में अपना पर्दा हटाएगा। इमली के पास अब मालिनी और अनु के खिलाफ मीठी और नानी की टीम है। हालाँकि, क्या वह मालिनी को हरा पाएगी या मालिनी उसकी जगह मुँह दिखाई की रस्म में ले लेगी?